आप सभी को मुश्कुराता हो नमस्कार मैं डॉक्टर बालमकुन शास्त्री स्रीरधाम विर्दावन से राधे राधे आज हम आप लोगों के मत्य उपस्तित हैं योग आसन विध्या को ले करके आज हमारा विश्य रहेगा योग आसन द्वारा योग द्वारा हम किस प्रकार अपने डायविटेज को रोक सकते हैं स्वस्थ कर सकते हैं ठीक कर सकते हैं तो आए जानते हैं थोड़ा साथ डायविटेज के बारे में डायविटेज मुल्तः जो आम तोर पर देखी जाती हैं वह दू प्रकार की होती हैं जिसे हम लोग टाइब बन और टाइप टु बोलते हैं इंसुलीन डिपेंडेंट और नन इंसुलीन डिपेंडेंडेंट जिसमें एक में इंसुलीन की आवशक्ता होती है एक में इंसुलीन की आवशक्ता नहीं होती तो अब हम लोग बोना Hayır जो इंसुलीन का प्रोडिक्षण जो ग्रंती करती है उसके बारे में थुर्वा सामें जानना होगा आसाइन बगेरा को करने से पूर यह पैंक्रियार से इंसूलिन का सीख्र 170 होता है वहां से उनका प्रडिक्शन होता ऑपूरे सरीर में रेगूरेड करती में सुगर को क्लूकोस को लट के महिंतवत्य हम SSC के आगर ये इसमें थोड़ी से फिकराबी आती है तो इंसुलिन या तो कम होने लग जाता या फिर अधिक होने लग जाता है तो अगर हम लोग इसके उपर प्रभाव देने वाले कुछ आसन करते हैं तो निश्चित तोर पर हमें इसका कुनता अच्छा मिलता है और मैं कहता हूँ कि कम से कम यह समझें कि 99.9% तक ठीक हो सकता है तो आईए हम लोग जानते हैं कुछ विसेश आसना जिस अभी मैं बजरासन के स्थिति में बैठा हूँ तो मैं यहीं से सुरुवात करता हूँ बजरासन में सबसे जो अच्छा आसन है वो मंदुकासन है मंदुकासन के लिए हम लोग मुठी बना लेंगे अंगुठे को अंदर की और पूरे उंगले उसके उपर और नाभी के दोनों साइड या फिर नाभी के नीचे हलका सा प्रैस करते हुए सास को छोड़ते हुए आ अगर हम लोग जाद से जाद प्रयास करें अगर जाद से जाद अभ्यास करें तो निश्चत तौर पर हमें यह पैंक्रियस को इस टुमलेट करने में उस पर प्रभाव डालने में लावपर्थ सिर्द्ध होगा तो यह था म आपका मंदुकासन